झारखंड में एक बार फिर घेराव, धरना, जुलूस का सिलसिला शुरू हो गया है। आज पंचायत सचिवालय स्वयंसेवक संघ के बैनर तले पूरे झारखंड से पंचायत सचिवालय स्वयंसेवक रांची पहुंचे और अपनी मांग को पूरा कराने के लिए आज इसी संघ के बैनर तले सभी धुरवा स्थित project bhawan का घेराव करने पहुंचे थे। इस संघ से जुड़े तमाम लोगों ने पहले जुलूस निकाला और project bhawan की तरफ मार्च करते हुए आगे बढ़े, लेकिन प्रशासन ने धुरवा गोलचक्कर के पास इन्हें रोक दिया। हालांकि कई बार प्रशासन के तरफ से बने बैरिकेडिंग को तोड़ने का प्रयास भी पंचायत सचिवालय स्वयंसेवकों द्वारा किया गया, लेकिन पुलिस ने इन लोगों को रोकने के लिए project bhawan इलाके के 200 मीटर के दायरे में धारा 144 लगा दी थी। अब आपको बताते हैं आखिर पंचायत सचिवालय स्वयंसेवक project bhawan का घेराव करने क्यों जा रहे थे। दरअसल इनके कुछ मांग हैं। पहले आपको पंचायत सचिवालय स्वयंसेवकों की क्या मांग है वो बताते हैं। इन पांच सूत्री मांगों में सबसे पहले कहा गया कि संघ का नाम बदलकर पंचायत सहायक किया जाए। दूसरी मांग, इनके मानदेय को नियमित किया जाए। तीसरी मांग, स्वयंसेवकों की सेवा को स्थायी किया जाए। चौथी मांग है कि स्वयंसेवकों का समायोजन हो। और पांचवी मांग कि इन सब मसलों पर बात करने के लिए संघ के 10 सदस्यीय प्रतिनिधिमंडल से सीएम वार्ता करें। आपको बता दें, पंचायत सचिवालय स्वयंसेवक पिछले तीन महीने से राजभवन के पास धरने पर बैठे हैं, लेकिन उनका कोई सूद लेने वाला नहीं आया। इसके बाद project bhawan घेरने का आज कार्यक्रम तय किया गया था। इसको लेकर पंचायत सचिवालय स्वयंसेवक संघ के प्रदेश अध्यक्ष चंद्रदीप ने कहा कि हमारा आंदोलन प्रदर्शन तब तक जारी रहेगा जब तक हमारी मांगें सरकार मान नहीं लेती। उन्होंने कहा कि राजभवन के पास हम तीन महीने से बैठे हुए हैं, सरकार हमारी बात सुन नहीं रही है। नब्बे दिन क्या नौ सौ दिन तक रहकर आंदोलन करना होगा तो करेंगे। उन्होंने बताया कि हम बीते चार साल से वेतनमान और मानदेय बढ़ोतरी को लेकर बार-बार सरकार से गुहार लगा रहे हैं, लेकिन सरकार एक नहीं सुन रही है। साथ ही संघ के तरफ से यह भी कहा गया कि आज हम सरकार तक अपनी आवाज पहुंचाने के लिए घेराव करने पहुंचे थे। हम लंबे समय से अपनी पांच सूत्री मांग सरकार तक पहुंचाना चाह रहे हैं, लेकिन सरकार इस पर ध्यान नहीं दे रही है। सरकार हमारी मांग मानने को तैयार नहीं है। संघ का कहना है कि जब तक हमारी मांगों पर विचार नहीं होता, हम मानने वाले नहीं हैं। झारखंड में अब धरना आंदोलन यह सब आम बात हो गई है। सरकार को इन सब से खासा फर्क नहीं पड़ता, लेकिन आने वाले समय में चुनाव होने हैं। ऐसे में थोड़ा उम्मीद तो किया जा सकता है कि सरकार इस पर कुछ चर्चा कर सकती है, लेकिन यह सब तो फिलहाल भविष्य के गर्भ में है। तीन महीने बीत गए धरना देते देते, देखना होगा इन पंचायत सचिव स्वयंसेवकों को और कितने दिन धरने पर बैठना होगा। हमारा नाम है ऋषभ गौतम और आप देख रहे थे the fourth pillar dot news. धन्यवाद।
अगर आप चाहते हैं कि हमारे वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बिना देरी के मिलता रहे तो आप इस चैनल को फॉलो और सब्सक्राइब जरूर कर लें। बाकी आप हमारे काम को लेकर कोई सुझाव हमें देना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में आप सादर आमंत्रित हैं। इसके अलावा हमारे वीडियोस आपको अलग-अलग ठिकानों जैसे फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर पर भी देखने को मिलेंगे, जिसके लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिए गए हैं। शुक्रिया।